दोस्तों, किसान एक ऐसा नाम है जिसके बिना हमारी जिंदगी की कल्पना भी नहीं की जा सकती। रोज सुबह उठते ही हम ब्रेकफास्ट करते हैं, दिन में फिर हम लंच करते हैं, इवनिंग में हम स्नैक्स लेते हैं, रात में हम डिनर लेते हैं। जीवन का एक एक पल जो हमारा बीतता है, हमारी नसों में जो खून बह रहा है, यकीन जानिए वो किसान की ही then है, क्योंकि जब हम कुछ खाते हैं तभी खून बनता है। किसान हमारी रगों में दौड़ रहा है, लेकिन किसान के जो हालात इस देश में हैं और इस देश में जो घटनाएं घट रही हैं किसानों को लेकर, उनको देखकर कई बार ऐसा लगता है दोस्तों कि वाकई हम 21वीं सदी की बात कर रहे हैं, लेकिन अभी भी हम 21वीं सदी से कोसों मीलों दूर हैं दोस्तों। और ये बात हमें स्वीकार लेनी होगी। दोस्तों, मैं अपनी बात करता हूं, मैंने खुद तकरीबन 200 से ज़्यादा गांव खुद घूमे हैं, किसानों से मिला हूं, उनकी समस्याओं को मैंने देखा है। बस में, ट्रक में, ट्रैक्टर में, बाइक में, और जहां बाइक और कार भी नहीं जाती, नाव में अपनी बाइक रखकर नदी पार कर कर गांव में जाना और उन गांवों में अपनी रातें बिताना, क्योंकि शाम को 6 बजे के बाद आप वहां से निकल नहीं सकते। ऐसे ऐसे गांव मैंने देखे हैं, ऐसे ऐसे किसान मैंने देखे हैं जिनके पास एक झोपड़ी के अलावा कुछ भी नहीं है दोस्तों, लेकिन वो खुश रहते हैं क्योंकि वो जमीन से जुड़े हुए हैं, प्रकृति से जुड़े हुए लोग हैं दोस्तों। मैंने ऐसे ऐसे किसानों को देखा है जिनके पास कुछ भी नहीं है, लेकिन जब भी उनसे मिला हूं तो उन्होंने खाने के लिए कुछ ना कुछ जरूर मुझे दिया है। भले ही वो एक सूखी रोटी हो और एक प्याज का टुकड़ा हो, लेकिन उन्होंने मुझे खिलाया और मैं इस किसान का कर्जदार हूं। दोस्तों, एक अपनी ही लाइफ का एक किस्सा मैं बयां करना चाहता हूं आपसे, आप समझेंगे कि किसान की स्थिति क्या है। मैं एक बैंक में बैंक मैनेजर से मिलने गया हुआ था गांव में, तो एक बूढ़ा किसान वहां पर बैठा हुआ उसके केबिन के बाहर बहुत रो रहा था। तो मैंने बैंक मैनेजर से पूछा कि ये किसान इतनी देर से रो रहा है, आप पूछते क्यों नहीं कि क्या हुआ है? तो उसने बोला कि इस किसान ने ट्रैक्टर के लिए लोन लिया था और अब ये लोन की किश्त चुका नहीं पा रहा है, तो हम लोगों ने उसका ट्रैक्टर उठा लिया उसके घर से और ये ट्रैक्टर बाहर बैंक के बाहर रखा हुआ है। जब ये किसान किश्तें चुका देगा तो ट्रैक्टर ले जाएगा।
और किसान बेचारा इसलिए रो रहा था कि उसकी फसल की बुआई अभी बाकी है और उसे ट्रैक्टर की सख्त ज़रूरत है, नहीं तो वो अपने परिवार का पालन पोषण कैसे करेगा। और जब कई सालों तक मैं गांव में घूमा तो मुझे पता चला कि किस तरह किसानों को फर्जी लोन देकर फंसाया जाता है, किस तरह उनकी ज़मीन को फर्जी दिखाकर उसके नाम पर किसान को लालच देकर लोन दे दिया जाता है। जो किसान बेचारा हल से खेती कर रहा है उसको लालच देकर कि ट्रैक्टर से खेती करो, तुम्हारी फसल अधिक होगी, तुम्हें लाभ ज़्यादा होगा, और उसको ट्रैक्टर थमा दिया जाता है और कागजात पर उसके अंगूठे लगवा लिए जाते हैं। लेकिन किसान को नहीं पता कि इसकी किश्त देनी है और अगर वो किश्त नहीं दे पाया तो ये ट्रैक्टर उससे छिन जाएगा। और यही होता है दोस्तों, और यही होता चला आ रहा है। खैर, हमें किसान की स्थिति से क्या लेना देना, हम तो शहरों में रह रहे हैं, हमारा तो दूर दूर तक उससे कोई वास्ता नहीं है। सुबह की सब्जी हमें मिल जाती है, दूध हमें मिल जाता है, मॉल में जाते हैं तो सब्जी खरीद लेते हैं, पैसे वाले लोग हैं। किसान की स्थिति जानकर हमें करना क्या है। लेकिन एक बार आप किसानों से जरूर मिलिए दोस्तों, तब आपको पता चलेगा कि आपका उनसे बहुत गहरा नाता है, बहुत गहरा, क्योंकि वो आपके खून में है। मेरी एक किताब आई थी लास्ट ईयर, उसमें मैंने एक कविता लिखी थी किसान के लिए। आज वो मैं पढ़कर आपको सुनाना चाहता हूं और फिर आप समझिए कि किसान आखिर होता क्या है, ये किसान की वेदना क्या होती है। कविता का शीर्षक है किसान। अर्धनग्न शरीर लिए पसीने से सराबोर हुए, अर्धनग्न शरीर लिए पसीने से सराबोर हुए, सर्दी गर्मी या हो बरसात, किसी की बिना परवाह किए। कर रहा है जो श्रम, उगा रहा है अन्न, खुद भूखा रहकर कर रहा है जो दुनिया की भूख का इंतजाम, किसान है ऐसे शख्स का नाम। बंजर भूमि पर भी अन्न उगाता है, बंजर भूमि पर भी अन्न उगाता है, जब जब किसान अपना हल चलाता है। खून और पसीने से सींचता है धरती, खून और पसीने से सींचता है धरती, जो दुनिया का पेट है भरती। मगर विडंबना ये है कि आज ही उसका सबसे ज्यादा तिरस्कार हो रहा है, वो आत्महत्या करने को मजबूर हो रहा है।
अगर अन्नदाता ही ना रहा तो दुनिया में प्राणी जीवित कैसे बचेंगे? सब कुछ छोड़ सकते हैं हम, मगर अन्न खाना कैसे छोड़ेंगे? अन्नदाता पर एक उपकार करना होगा, उसका उचित सम्मान करना होगा। ईश्वर की कृपा से ही उसकी दुनिया चलती है। प्रकृति का कहर भी उस पर सबसे ज्यादा बरसता है। फिर भी किसान अपना फर्ज पूरा करता है। इस दुनिया में किसान ही सबसे बड़ा जोखिम उठाता है। ध्यान दीजिएगा इस पंक्ति पर दोस्तों। इस दुनिया में किसान ही सबसे बड़ा जोखिम उठाता है। उसका खजाना खुले आसमान के नीचे होता है, जिसका रखवाला सिर्फ ऊपर वाला होता है। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद।